Class one lesson two question answer आज हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। हम लोग myfamily के लेसन टू का क्लास कर चुके थे, तो आज हम लोग question answer देख लेते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपको सेक्शन वाइज बांटा हुआ है ए बी सी डी करके, जिसमें आपको सेक्शन वन में टिक आउट करना है, जो सही होगा करेक्ट होगा उसको मैं सही का निशान लगा देना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो आपको क्वेश्चन में यहाँ दिया हुआ है we live with our family in a. बताइए हम लोग रहते हैं, वी मतलब हम लोग रहते हैं साथ में फैमिली के साथ, कहाँ रहते हैं, ठीक है। बताइए कहाँ रहते हैं हम लोग फैमिली के साथ में। तो यहाँ से बताया जा रहा है कि हाउस में रहते हैं, कि स्कूल में रहते हैं, कि पार्क में, किन में से कोई नहीं। तो हम जानते हैं ना कि सा-, हम लोग फैमिली के साथ में घर में रहते हैं। तो मेरा आंसर कौन हो जाएगा, ए। स्कूल में तो हम लोग स्टूडेंट के साथ रहते हैं, बट मतलब अपने सहपाठी क्लासमेट के साथ रहते हो, ठीक है। पार्क में लोग घूमने जाते हैं, रहने के लिए तो नहीं जाते हैं। तो आंसर यहाँ पर कौन हो जाएगा, हाउस। तो हाउस में फैमिली के साथ हम लोग स्टे करते हैं, रहते हैं घर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि mother and father are known as. बताइए माता और पिता को हम लोग क्या कहते हैं? अंकल कहेंगे? नहीं ना, अंकल तो नहीं कहेंगे, नहीं, गलत हो गया। आंट नहीं कहेंगे, यानी चाची तो कहेंगे नहीं, बहन भी नहीं कहेंगे, तो क्या कहेंगे, पेरेंट्स। तो ऐसे भी जानते हैं कि माता और पिता को हम लोग पेरेंट्स कहते हैं, ठीक है। और पेरेंट्स के पेरेंट्स अगर होते हैं तब उन्हें हम लोग ग्रैंड पेरेंट्स कहते हैं। तो यहाँ पर आंसर कौन हो जाएगा, डी। मेरा आंसर डी हो जाएगा, पेरेंट्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन में है कि grandparents are the parents of our. बताइए grandparents are the parents, grandparents किनके पेरेंट्स होते हैं? तो हमारे पेरेंट्स के पेरेंट्स, तो our parents. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ऑप्शन में, बी। तो grandparents are the parents of our parents, यानी दादाजी हमारे फादर्स का पिताजी होते हैं, यानी हमारे पेरेंट्स के पेरेंट्स होते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर कहता a large family has more than. देखिए हम लोग दो प्रकार का फैमिली, तीन प्रकार का देखें, एक तो हुआ स्मॉल और एक बिग, बिग मतलब लार्ज, और एक हुआ ज्वाइंट, ठीक है। तो हम लोग लार्ज फैमिली में देखे थे कि पाँच से ज़्यादा अगर मोर देन फाइव पीपल्स हो, यानी पाँच व्यक्ति से ज़्यादा अगर सदस्य, सदस्य हो जाएं किसी फैमिली में, तो वो फैमिली लार्ज फैमिली कहलाता है।
तो दो फैमिली होगा तब ये तो होगा न्यूक्लियर फैमिली, यानी स्मॉल फैमिली में आ जाए। थ्री फैमिली भी हो तो भी स्मॉल में हो जाए, फोर मेंबर होंगे तो भी स्मॉल में आएगा। तो आंसर क्या होना चाहिए? फाइव। तो फाइव इज़ करेक्ट आंसर. तो मोर देन फाइव मेंबर अगर हो, मोर देन फाइव पीपल हो, तो वो कहलाता है लार्ज फैमिली। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। अब इसमें हम लोगों को फिल इन द ब्लैंक्स है, जो कि आपको दिया हुआ ये हेल्प बॉक्स में है, इसी के हेल्प से आपको इस वाले में पूरे में फिल करना है। Question number one, question number two, question number three, question number four, question number five में, सभी में इसी बॉक्स के हेल्प से। तो चलते पढ़ते हैं। तो आपको बॉक्स में दिया हुआ क्या है? ग्रैंड पेरेंट्स है, सरनेम है, हैप्पी है, स्मॉल है, हाउस है। <clears throat> तो अ स्मॉल फैमिली is a, क्या ग्रैंड पेरेंट्स होंगे? नहीं। सरनेम नहीं। क्या हुआ? तो हम लोग जानते हैं कि a small family is a happy family, तो यहाँ पर क्या फिल कर देंगे? हैप्पी, ये वाला हैप्पी फैमिली। इसी प्रकार से कहा जा रहा है कि are the parents of our parents, हमारे पेरेंट्स के पेरेंट्स कौन होते हैं? तो हम जानते हैं कि ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं। तो दादाजी ही ना, यानी ग्रैंड पेरेंट्स ही हमारे पेरेंट्स का क्या हो-, क्या होते हैं? पेरेंट्स होते हैं। तो हमारे पेरेंट्स के पेरेंट्स कौन होते हैं? ग्रैंड पेरेंट्स। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कहा जा रहा है अ फैमिली हैज़ पेरेंट्स, पेरेंट्स हो और साथ ही साथ एक या दो चिल्ड्रेन हो, वन और टू चिल्ड्रेन। तो जानते हैं ना कि वन वैसा फैमिली जिसमें पेरेंट्स हो जाए यानी माता पिता और इनके दो संतान, अगर दो बच्चे अगर हो जाएं या एक बच्चे हों तो इसे हम लोग स्मॉल फैमिली कहते हैं। तो यहाँ पर क्या फील हो जाएगा? तो यहाँ पर फील होगा स्मॉल फैमिली, है ना। चलिए <clears throat> नेक्स्ट, यहाँ पर नेक्स्ट में कहता है all the member of the family have a, बताइए सभी फैमिली का एक ही सरनेम ना होता है, जिसे बोलते हैं किसी का गुप्ता होगा, किसी का प्रसाद होगा, किसी का यादव होगा, किसी का अंसारी होगा। ये सब जो भी है एक फैमिली का सरनेम एक ही होता है, इन सभी फैमिली का सेम होता है सरनेम। तो यहाँ से इसका फील हम लोग क्या कर लेंगे, सरनेम को। इसी प्रकार से नेक्स्ट में लिखो grandparents, parents, aunts and uncles are live together. अगर सब के सब रहते होंगे तो क-, लोग कहाँ रहेंगे? तो वो सब सब के सब घर में ही रहते हैं। तो यहाँ पर क्या फिर हो जाएगा? हाउस। ओके, चलिए इस प्रकार से हम क्वेश्चन फिल इन द ब्लैंक्स को कंप्लीट कर लिए। तो अब हम लोग की बारी आती है ट्रू एंड फॉल्स पढ़ने की। तो ट्रू एंड फॉल्स, ट्रू के लिए टी लिख देना है और फॉल्स के लिए एफ लिखना है। तो कहा जा रहा है कि a small family is a large family. A small family बहुत बड़ा फैमिली होता है, तो नहीं, ये तो गलत बोल दिया। अ स्मॉल फैमिली स्मॉल, ठीक है, छोटा सा होता है जिसमें चार मेम मतलब फोर मेंबर से कम रहते हैं, ठीक ना, फोर या फोर मेंबर से कम रहेंगे तो उसे क्या कहेंगे, अ स्मॉल फैमिली। क्या grandfathers is the parents of mother, बिल्कुल सही है। हमारे जो नाना जी होंगे या दादाजी होंगे वो माता का क्या होंगे, पेरेंट्स होंगे। तो यहाँ से grandparents is the parents of mother, यानी नाना जी माँ, माँ का पेरेंट्स हैं, तो सही है। ऑल ऑफ अस, हम सभी लोगों को आज्ञा पालन करना चाहिए, obey the grandparents, grandparents की आज्ञा माननी चाहिए हम सभी लोगों को, हाँ सही मानना चाहिए, इसलिए क्या हो जाएगा, true. Mother and father are our parents, हमारे माता पिताजी क्या हमारे पेरेंट्स हैं, तो हाँ पेरेंट्स हैं, तो क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। कहता big family has parents with more than two childrens, कहता जो बिग फैमिली जो होता है तो पेरेंट्स तो होंगे, तो पेरेंट्स होंगे तो माता पिता दो हो गए, और इनके दो चिल्ड्रेन से ज़्यादा यानी तीन चिल्ड्रेन भी अगर हो जाए, ठीक है, तब क्या होगा, फैमिली के मेंबर में पाँच मेंबर आ जाएँगे, है ना, one two three four five. तो जानते हैं कि अगर फाइव मेंबर से ज़्यादा मेंबर अगर हो तो ऐसे फैमिली को हम लोग बिग फैमिली कहते हैं। तो ये भी आपको ट्रू दिया हुआ है। तो सिर्फ इसमें फॉल्स कौन सा हुआ, फर्स्ट वाला, ए वाला सिर्फ फॉल्स, बाकी सारे ट्रू। चलिए अब कर रहा what is a family, family क्या होता है अब उसके बारे में पढ़ते हैं। तो जानते हैं फैमिली बनता कैसे है, तो जानते हैं कि मम्मी पापा और उनके बच्चे अगर हो साथ में तो उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, फैमिली। तो याद रखेंगे a family is made up of mother father and their childrens. Family बनते कैसे हैं, तो माताजी मतलब माँ, पिताजी और उनके बच्चे से मिला देते हैं इन लोगों को, तो क्या बन जाती है, फैमिली। तो याद रखेंगे a family is made up of mother father and their children. Repeat करते हैं, a family is made up of mother father and their children. ठीक है, याद हो जाएगा। एक बार और, a family is made up of mother father and their children, याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, <clears throat> नेक्स्ट में क्या है, who is grandfather. Grandfather, grandparents कौन होते हैं? तो जानते हैं ना कि हमारे पेरेंट्स के पेरेंट्स ही ग्रैंड पेरेंट्स कहलाते हैं। तो grandparents are the parents, grandparents parents होते हैं किन का? Our parents का, है ना। तो हमारे पिता, हमारे पेरेंट्स के पेरेंट्स होते हैं ग्रैंड पेरेंट्स। तो यहाँ से याद रख लेंगे कि ग्रैंड, कि grandparents are the parents of our parents, grandparents are the parents of our parents. फिर से बोलिए साथ में, grandparents are the parents of our parents. याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आपसे पूछा जा रहा है do you live in a small और बिग फैमिली। बताना है कि आप स्मॉल फैमिली में रहते हो कि बिग फैमिली। तो जो बच्चे स्मॉल फैमिली में होंगे, बस उसके माता पिता और भाई बहन, बस दो भाई बहन, तब उन उसके लिए है कि yes I live in a small family. लेकिन अगर कोई ऐसे फैम, ऐसे बच्चे हों जो कि उस भाई बहन तीन से ज़्यादा हो, तीन या तीन से ज़्यादा हो, तो उसमें माता पिता होंगे दो और बच्चे तीन से ज़्यादा, तो कितना मेंबर हो गए? तो एक माता पिता और तीन बच्चे, तो टोटल हो गए फाइव मेंबर। जब फाइव मेंबर होते हैं तो उसे बिग फैमिली कहते हैं। तो उनके लिए जिन जो भाई बहन तीन से ज़्यादा हों तो वो लिखेंगे yes I live in a big family. उनके लिए था कि हम यस हाँ हम बिग फैमिली में रहते हैं। तो किन के लिए था? तो ये उन बच्चों के लिए था जो कि भाई बहन में दो या दो से कम है। लेकिन ये किन के लिए था? तीन या तीन से ज़्यादा भाई बहन के लिए ये कौन ये लिखना है, ठीक है। चलिए आपको यहाँ पर है कि how many members are there in your family. अब जो बच्चे स्मॉल फैमिली में रह रहे थे उनके लिए चार या चार से कम होगा, तो ये लिखा हुआ ना कि four member are there in myfamily. जो भी बच्चे होंगे उनके पास अगर मम्मी पापा और दो, एक भाई एक बहन है, चाहे दो बहनें हैं या दो भाई हैं, तो उनके लिए कितना मेंबर होगा? फोर मेंबर। लेकिन अगर एक माता पिता और एक बच्चा हो तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा थ्री मेंबर, ठीक है। ये अपने आप में देखना हो कि आप कितने भाई बहन हो, ठीक है। अगर भाई बहन ज़्यादा होंगे तो उनके लिए फाइव या मोर देन फाइव, ठीक है। तो five members are there in myfamily. अगर चार भाई बहन हैं तो वहाँ पे हो जाएगा सिक्स, क्योंकि एक माता पिता और चार भाई बहन, तो टोटल कितना हो जाएंगे? सिक्स। तो six members are there in myfamily. तो जितने फैमिली मेम्बर होंगे वो यहाँ पर आपको लिख देना होगा, ठीक है। चलिए अब है what is the difference between, what is the difference between a small and a joint family. Small family और ज्वाइंट फैमिली में अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है? तो जानते हैं ना कि ये लिमिटेड है। कैसे लिमिटेड है? तो माता पिता और दो बच्चे, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते। लेकिन ज्वाइंट फैमिली में कोई भी लिमिटेड नहीं। कैसे? ग्रैंड पेरेंट्स मान लिए हैं। अब इनके मेरे पिताजी, मेरे अंकल बहुत सारे हो गए, मान लीजिए पिताजी, ये अंकल, तीन अंकल हो गए, ठीक है। उसी प्रकार से ये हो गई मम्मी, फिर हो गई आंटी, फिर आंटी और फिर ये आंटी। अब इनके बच्चे यानी हमारे भाई बहन, फिर कजिन्स हो जाएंगे, कजिन्स हो जाएंगे, कोई लिमिट है? अब जितना भी बढ़ा सकते हैं आगे तक, यानी इसका कोई लिमिट नहीं है। किसका? ज्वाइंट फैमिली का, ठीक है। स्मॉल फैमिली में क्या क्या होता है? तुम जानते हैं ना कि चार या चार से कम होता है। तो लिखा हुआ it consist, रखता है कौन? स्मॉल फैमिली। कितना? लेस देन मतलब कम, किससे? इक्वल और लेस देन और इक्वल टू मतलब कम, चार या चार से कम व्यक्ति को रखता है कौन? स्मॉल फैमिली। लेकिन ज्वाइंट फैमिली में it consist more than और इक्वल टू फाइव मेंबर। जब देखते हैं ज्वाइंट फैमिली में तो पाँच या पाँच से अधिक फैमिली मेंबर्स होते हैं। किसमें? ज्वाइंट फैमिली में। लेकिन स्मॉल में चार या चार से कम, तो चार से कम होंगे तो या चार होंगे तो स्मॉल, और अगर पाँच या पाँच ज़्यादा होंगे तो ज्वाइंट। ये आपको डिफरेंस हो गया, ठीक है। तो हम लोग ये क्वेश्चंस को पूरा कर लिए। हम लोग नेक्स्ट चैप्टर जो पढ़ेंगे वो थ्री होगा, roles, role in the family. हमारे लाइफ में फैमिली का क्या इंपॉर्टेंट रोल है इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आप लोग को क्या करना है, इसे जो पढ़, पढ़ चुके हैं इसे आप लोग कॉपी में लिखेंगे और उसके बाद इसे रिमेंबर करना है, ठीक है। और रिमेंबर करके सबसे पहले गार्जियंस को सुनाएंगे और उसके बाद फिर स्कूल में सुनाना होगा, ठीक है। Thank you.